hello friends, हाजिर हूँ मैं इस ड्रामे के नेक्स्ट पार्ट के साथ। तो जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस की इंस्टेंट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में रिम और मूगैक पुलिस स्टेशन में होते हैं और मूगैक रिम के इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग रिम के विजन में दिखाई देने वाली औरत का स्केच बना रहा होता है। पर रिम काफ़ी कंफ्यूज होती है और वह मूगैक को भी कंफ्यूज कर रही होती है। तभी उस कैबिन में काम करने वाला ऑफिसर आ जाता है और वह मूगैक से कहता है कि अभी मुझे यहाँ काम करना है, आप लोग बाद में आइएगा। इस पर वह लोग रूम से बाहर आ जाते हैं। तभी उन्हें लेफ्टिनेंट योम वहां से जाते हुए देख लेती हैं और वह वहां मौजूद एक ऑफिसर से पूछती हैं कि ये लोग इस डिपार्टमेंट में क्यों आए थे। तो वह ऑफिसर उन्हें बताता है कि ऑफिसर मूगैक किसी का स्केच बनाने के लिए पुलिस कंपोजिट स्केच सॉफ्टवेयर का यूज़ करने के लिए यहाँ आए थे। इस पर लेफ्टिनेंट योम सोच में पड़ जाती हैं। नेक्स्ट सीन में जेजू आइलैंड के ब्रिक रॉक हॉस्पिटल में एक बंदा जाकर Choi Eun-seol के बारे में पूछता है। उसे जेही ने भेजा होता है। Choi Eun-seol का नाम सुनकर रिसेप्शनिस्ट उसे थोड़ी देर रुकने के लिए कहता है। फिर वह वहां से दूर जाकर मूगैक को इन्फॉर्म करता है कि कोई वहां Choi Eun-seol के बारे में पूछने आया है। यह सुनकर मूगैक हैरान होता है। फिर वह रिसेप्शनिस्ट से कहता है कि जैसा मैंने तुमसे करने को कहा है वैसा करो। इस पर रिसेप्शनिस्ट मूगैक के प्लान के अकॉर्डिंग उस बंदे को बताता है कि Choi Eun-seol को डेमिन हॉस्पिटल में रेफर कर दिया गया था। वह उस बंदे को फेक डिस्चार्ज रिकॉर्ड्स भी दिखाता है। वह बंदा इस बात की इंफॉर्मेशन जेही को देता है। जेही उसे डेमिन हॉस्पिटल जाकर Choi Eun-seol का एड्रेस लाने को कहता है। इधर मूगैक और बाकी टीम मेंबर्स मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिसके अकॉर्डिंग Choi Eun-seol को ढूंढने वाला बंदा जब डेमिन हॉस्पिटल जाता है तो उसे हॉस्पिटल के लोग मूगैक का बताया हुआ एड्रेस देते हैं और इधर उस एड्रेस पर सारे टीम मेंबर्स मर्डरर के आने का इंतजार कर रहे होते हैं। एक lady police officer Choi Eun-seol बनकर घर के अंदर मौजूद होती है। तभी वहां रूटीन चेक पर निकले दो पुलिस ऑफिसर्स आते हैं। डिटेक्टिव की उन्हें अपनी आईडी दिखाते हैं तो वह दोनों सारे टीम मेंबर्स को सैल्यूट करने लगते हैं। डिटेक्टिव की और डिटेक्टिव चैन उन्हें इशारों इशारों में जाने के लिए कहते हैं। इस पर वो दोनों ऑफिसर्स वहां से चले जाते हैं। लेफ्टिनेंट योम Choi Eun-seol बनी ऑफिसर को घर से बाहर आने के लिए कहती है। वो जैसे ही घर से बाहर आती है तभी एक ब्लैक ट्रेनिंग सूट और एक ब्लैक कैप वाला बंदा उसके पीछे आकर उसे Choi Eun-seol कहकर पुकारता है। तभी सारी टीम मेंबर्स आकर उसे पकड़ लेते हैं और उसे अरेस्ट कर लेते हैं। पर मूगैक दूर खड़े एक और ब्लैक ड्रेस वाले सस्पिशियस बंदे को देख लेता है। वह उसका पीछा करता है। वह बंदा काफ़ी तेज भाग रहा होता है और मूगैक भी उसके पीछे भाग रहा होता है।
तभी भागते हुए लोहे की एक रॉड उस सस्पिशियस बंदे के हाथ पर लग जाती है, जिससे उसका हाथ जख्मी हो जाता है और वह बंदा बचकर भाग निकलता है। इधर जिस बंदे को स्पेशल टीम मेंबर्स ने अरेस्ट किया था, उससे पूछताछ करने पर पता चलता है कि एक आदमी ने थोड़ी देर पहले उसे कुछ पैसे दिए थे और कहा था कि जो लड़की घर से बाहर निकलेगी उसे Choi Eun-seol कहकर पुकारना। उस आदमी ने चेहरा ढका हुआ था, इसलिए वो उसका चेहरा देख नहीं पाया था। इस पर चीफ डिटेक्टिव उस बंदे को अपने ऑफिसर्स के साथ पुलिस स्टेशन भेज देते हैं। इधर मूगैक उस सस्पिशियस बंदे का पीछा कर रहा होता है, तभी उसे एक कार से टक्कर लग जाती है। वह फिर भी उसका पीछा करने के लिए उठता है। तभी वहां लेफ्टिनेंट योम आ जाती हैं और उसे रोकती हैं और उसे पूछती हैं कि क्या वो ठीक है। इस पर मूगैक बताता है कि वो ठीक है। तभी उसे वह लोहे की रॉड याद आती है जिससे वह सस्पिशियस बंदा जख्मी हुआ था। मूगैक फिर से उस जगह जाता है। उसके साथ डिटेक्टिव की और डिटेक्टिव चैन भी होते हैं। मूगैक अपने फोन की टॉर्च जलाकर लोहे की रॉड को देखता है तो उस पर उस सस्पिशियस बंदे का ब्लड और उसके पहने हुए ब्लैक ट्रेनिंग सूट का टुकड़ा लगा हुआ होता है। डिटेक्टिव चैन तुरंत फॉरेंसिक टीम को एविडेंस कलेक्ट करने के लिए कॉल करते हैं और अब उनके पास मर्डरर का डी एन ए सैंपल भी होता है। नेक्स्ट सीन में सारे टीम मेंबर्स आपस में बातें कर रहे होते हैं। डिटेक्टिव चैन कहते हैं, हमें इस केस के सारे सस्पेक्ट्स के डी एन ए कलेक्ट करके उसे इस डी एन ए से मैच करना चाहिए। इस पर लेफ्टिनेंट योम कहती है कि जेही हमारा प्राइम सस्पेक्ट है। वह जू मारी और डॉक्टर चुन बेक के काफ़ी क्लोज था और उसकी बॉडी टाइप भी मर्डरर से मैच करती है। इस पर चीफ डिटेक्टिव कहते हैं कि ज़रूरी तो नहीं कि सभी विक्टिम्स के करीबी लोग मर्डरर ही हों, और जहां तक बात रही बॉडी टाइप की तो सारे कोरियन मेन की बॉडी टाइप लगभग एक जैसी ही होती है। वैसे भी जेही के पास एक स्ट्रांग एलिबी है। इस पर लेफ्टिनेंट योम और मूगैक दोनों चुप हो जाते हैं। नेक्स्ट सीन में लेफ्टिनेंट योम जेही से मिलने उसके रेस्टोरेंट जाती हैं। लेफ्टिनेंट योम जेही से उसके पेरेंट्स के बारे में पूछती हैं। जेही बताता है कि उसे एक अमेरिकन कपल ने एडॉप्ट किया था जब वह तीन साल का था और वह उनके साथ अमेरिका चला गया था, पर जब उन दोनों की डेथ हो गई तो वह वापस कोरिया आ गया। लेफ्टिनेंट योम पूछती है कि तुम्हारे पेरेंट्स की डेथ कैसे हुई थी। इस पर जेही बताता है कि उनके कार में आग लग गई थी। लोकल पुलिस ने बताया था कि यह आग सिगरेट लाइटर से लगी है, क्योंकि उसके फादर सिगरेट पीते थे, तो शायद ये आग उनके ही सिगरेट लाइटर से लगी होगी। फिर लेफ्टिनेंट योम कहती है कि यहाँ अंदर तो काफ़ी गर्मी है, फिर तुमने ये कोट क्यों पहन रखी है जबकि तुम किचन में जाकर खाना बनाने वाले हो, कहीं तुम कुछ छुपा तो नहीं रहे हो। इस पर जेही अपना कोट निकालता है और कहता है कि मैंने ये कोट इसलिए पहन रखी है क्योंकि मैं अपना जख्मी हाथ यहाँ आने वाले कस्टमर को नहीं दिखाना चाहता। इस पर लेफ्टिनेंट योम पूछती है कि तुम्हारे हाथ पर ये चोट कैसे लगी।
जेही बताता है कि उसे किचन में काम करते हुए एक्सीडेंटली हाथ पर कट लग गया था। ये सारी बात सुनकर लेफ्टिनेंट योम वहां से चली जाती हैं और वापस आकर टीम मेंबर्स को बताती हैं कि जेही के हाथ पर वैसा ही जख्म लगा है जैसे उस सस्पिशियस आदमी को भागते हुए लगा था। वह डिटेक्टिव चैन से जेही के डी एन ए सैंपल को कलेक्ट करने के लिए एक वारंट के लिए अप्लाई करने को कहती हैं। डिटेक्टिव चैन तुरंत एप्लीकेशन सबमिट करते हैं। नेक्स्ट सीन में मूगैक डिटेक्टिव की और डिटेक्टिव चैन के साथ जेही का डी एन ए सैंपल लेने जाता है। जेही अपना डी एन ए सैंपल उन्हें देने से इनकार करता है। इस पर मूगैक उसे वारंट दिखाता है और कहता है कि इस वारंट के अकॉर्डिंग तुम प्राइम मर्डर सस्पेक्ट हो और कल रात पुलिस से बचकर भागते हुए तुम्हारा हाथ भी जख्मी हुआ था। मूगैक बहुत गुस्से में होता है और वह जेही से उसके हाथ पर लगा हुआ कट दिखाने को कहता है। इस पर जेही कहता है कि तुम बहुत जल्द ही मुझसे अपने इस बिहेवियर की माफ़ी मांगोगे। फिर जेही अपने हाथ पर लगा कट दिखाकर कहता है कि ये मुझे किचन में काम करते हुए लग गया था। इस पर मूगैक गुस्से से कहता है कि तुम्हें क्या लगता है हम तुम्हारी इन झूठी बातों पर विश्वास कर लेंगे। इस पर जेही अपना डी एन ए देने के लिए एग्री हो जाता है। सारे ऑफिसर्स उसका डी एन ए सैंपल लेकर वापस अपने ऑफिस आते हैं तो लेफ्टिनेंट योम कहती है कि जब तक डी एन ए रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक जेही के घर और रेस्टोरेंट के आसपास ऑफिसर्स को तैनात कर दो, ताकि अगर जेही कहीं भागने की कोशिश करे तो उसे पकड़ा जा सके। नेक्स्ट सीन में रिम जेही के कहने पर उसके कुकिंग शो को होस्ट करने के लिए ऑडिशन देती है। रिम काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है। शो का डायरेक्टर जेही से उसकी तारीफ करता है। ये सब देखकर रिम भी बहुत खुश होती है। इधर होमिसाइड डिपार्टमेंट में सभी टीम मेंबर्स बेसब्री से डी एन ए रिपोर्ट का वेट कर रहे होते हैं। तभी मूगैक डी एन ए रिपोर्ट्स लेकर आता है। लेफ्टिनेंट योम उसे पढ़ती हैं और शॉक्ड हो जाती हैं क्योंकि जेही का डी एन ए उस भागने वाले सस्पिशियस बंदे से मैच नहीं कर रहा होता है। इस पर सारे टीम मेंबर्स हैरान रह जाते हैं। यही ये पार्ट एंड होता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.